Good morning student. Today we will discuss chapter number 3 fiber to fabric for 7th class. In previous video we will discuss silk fiber, creatures and life history of silk moth, cocoon, pupa. तो हमने क्या ये सब डिस्कस कर लिया था। अब हम डिस्कस करते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है फ्रॉम Cocoon टू silk. ठीक है, Rearing silkworm. A female silk moth lays hundreds of eggs at a time. क्या होते हैं जो silkworm है क्या ले करती है एक टाइम में hundreds of egg. The eggs are store carefully on strip of cloth. जो एग्स को हम कहाँ स्टोर कर सकते हैं केयरफुली क्लॉथ में and and paper and sold to the silk fibre. फिर उनको कहाँ किसको दे देते हैं जो silk फार्मर्स होते हैं उनको। देन क्या होता है जो silkworm farmers keep eggs in hygienic condition and under suitable temperature and humidity. क्या होते हैं जो silk फार्मर्स होते हैं जो एग्स को कहाँ रखते हैं हाइजेनिक कंडीशन, इट मीन स्वच्छ कंडीशन पे रख देते हैं एंड अंडर सुटेबल अच्छे टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी में। देन क्या होता है the eggs are warm to stable temperature for larva to hatch from eggs. Then क्या होता है जो एग्स होते हैं वो क्या होते हैं गर्म हो जाते हैं टू स्टेबल टेम्परेचर पे for larva to hatch from eggs. This is done from mulberry trees. किसके द्वारा डन होता है जो मुलबेरी ट्रीज होते हैं। Bear a fresh crop of leave. क्या बियर करते हैं जो फ्रेश क्रॉप ऑफ किसकी लीव की। द लार्वा कॉल्ड कैटरपिलर। तो लार्वा उसको क्या बोलते हैं हम कैटरपिलर। और कैटरपिलर को क्या हमने क्या पढ़ा था the female silk moth lay eggs lay eggs from which hatch larva is called caterpillar. Caterpillar क्या होता है इसको silkworm भी बोलते हैं। और क्या होता है प्रोडक्शन होता है किसका प्रोडक्शन होता है किसके अंदर इसमें silk का फ्रॉम ऑब्टेनिंग silk fibres उसको बोलते हैं हम कैटरपिलर्स। क्या था दिस इज डन किसके द्वारा डन होता है मुलबेरी ट्रीज के द्वारा। बियर करते हैं फ्रेश लीव्स के एंड देन लार्वा हटकल कैटरपिलर जो हम पढ़ चुके हैं। क्या करते हैं वो इस, ईट करता है उसको day and night and increase in size. क्या करता है दिन रात उसको खाता है और उसका साइज क्या होता है इंक्रीज हो जाता है। The larva are kept in clean bamboo. तो लार्वा को कहाँ रखा जाता है क्लीन बैम्बो पे। After twenty five to thirty days क्या होता है जो कैटरपिलर होता है स्टॉप ईटिंग क्या करते हैं वो खाना बंद कर देता है। Twenty five to thirty days के बीच में क्या होता है स्टॉप ईटिंग वो खाना बंद कर दिया उसने। And move to tiny chambers of bamboo in the try to spin cocoon. क्या करते हैं कहाँ पे मूव कर जाते हैं छोटे छोटे टीनी पोर्ट्स चैम्बर्स के अंदर ऑफ बैम्बो के क्या करने के लिए ट्राई टू स्पिन Cocoon बनाने के लिए। देन प्रोसेस ऑफ silk क्या हो जाएगी a peel of cocoon is use for obtaining silk fibre. एक पील ऑफ Cocoon लेते हैं हम किसका किसको बनाने के लिए ऑब्टेनिंग silk फाइबर को ऑब्टेन करने के लिए। देन जो Cocoon है जो Cocoon को हम क्या पढ़ के आए थे जब क्या तो इस चैप्टर के अंदर हमने क्या कुछ पढ़ लिया Fibre to fabric पढ़ लिया, सिग्नेचर पढ़ लिया, लाइफ हिस्ट्री और silk मॉथ पढ़ लिया हमने, प्यूपा पढ़ लिया था। प्यूपा क्या होता है, जब ग्रो करता है साइज के अंदर कैटरपिलर रेडी हो जाते हैं एंटर करने के लिए नेक्स्ट स्टेज में। फिर क्या होता है, वो स्विंग करते हैं अपने head to head eight figure के अंदर। एंड then क्या होता है, उसके बाद हमारे पास आती है डेफिनेशन ऑफ Cocoon की। Cocoon की का जो कम्प्लीटली कवर कर देता है अपने आप को किससे, silkworm से, उस देन टर्न होता है प्यूपस के, उस कवरिंग को हमने क्या बोल दिया था, Cocoon बोल दिया था। फिर हमने क्या पढ़ लिया, silkworm पढ़ लिया। इसमें क्या करते हैं, जो फीमेल silk मॉथ है वो ले करते हैं एक टाइम में हंड्रेड्स ऑफ एग्स। इन एग्स को कहाँ हम सेफली कहाँ रख देते हैं, एक स्ट्रिप ऑफ पेपर से या फिर क्लॉथ्स के अंदर रख देते हैं। फिर इसको सोल्ड करते हैं फार्मर्स के। देन क्या होता है, इनको हाइजेनिक कंडीशन के अंदर रखा जाता है अंडर सुटेबल टेम्परेचर कंडीशन में। देन क्या हो जाते हैं, वो गर्म हो जाते हैं एक सुटेबल टेम्परेचर के अंदर। देन किसके द्वारा डन होता है, मुलबेरी ट्री होता है और उसकी फ्रेश लीव्स पे। Then larva called caterpillar, caterpillar हमने डिस्कस कर लिया है। देन क्या होगा, वो डे और नाइट उसको खाता है और उससे इसका साइज का इंक्रीज हो जाता है। फिर इसको क्या करते हैं, कहाँ पे कीप करके रखते हैं, बैम्बो के ऊपर। देन क्या होता है, twenty five to thirty days में क्या होता है, कैटरपिलर ना स्टॉप ईटिंग कर देता है, वो खाना शुरू बंद कर देते हैं। And move into tiny chambers of bamboo. कहाँ मूव करता है, tiny chambers of bamboo to to try to spin cocoon. Then process of silk क्या होता है, पील ऑफ Cocoon यूज करते हैं तो ऑब्टेनिंग silk के लिए। जो Cocoon को क्या करते हैं, कहाँ रखते हैं, सन के प्रेजेंस में इसको गर्म करते हैं, एक्सपोज टू स्टीम करते हैं, जिससे क्या हो जाता है, जो silk फॉर्म के बाद सेपरेट आउट हो जाता है, अलग हो जाता है। जिस process of taking out thread from the cocoon for use as a silk, उसको क्या बोलते हैं हम, Rearing the silk। तो क्या करना आपको अच्छे से इस वीडियो को देखना है एंड देन क्या करना है, आपने अपने नोट्स प्रिपेयर करना है इन फेयर नोटबुक में। Thank you.